ओम साई राम, her her mahadev. आज का साई संदेश, जिंदगी कांटों का सफ़र है। हिम्मत और हौसले से एक एक कदम आगे बढ़ाते रहिए। चलना हर हाल में होगा। कहते हैं कि पैसा सब कुछ नहीं है, लेकिन हर चीज़ के लिए पैसे की ज़रूरत पड़ती है। आज लोगों का नज़रिया और सोच पूरी तरह से बदल गए हैं। जो रिश्ते झूठ की बुनियाद पर रखे जाते हैं वो आसानी से चलते रहते हैं, लेकिन जो लोग सिर्फ और सिर्फ सच बोलते हैं तो उनके रिश्ते बहुत जल्दी टूट जाते हैं, क्योंकि इंसान आज सिर्फ और सिर्फ दिखावे पर यकीन करता है। कोई ये नहीं देखता कि आपकी नीयत कितनी अच्छी है, आप कितने सच्चे हो। कोई भी इंसान दिल से जितना रिश्तों को निभाने की कोशिश करता है, लोग उसे उतना ही गैर बना देते हैं। जो लोग सबकी परवाह करता है, अक्सर उसकी ही परवाह करने वाला कोई नहीं रहता। जब कोई गैर हमसे धोखा करता है तो हम इतने परेशान नहीं होते, क्योंकि हमें उन पर विश्वास ही नहीं होता। हम उसे अनदेखा कर देते हैं। लेकिन जब अपने ही पराये जैसा बर्ताव करने लगते हैं तो वो अपने नहीं रहते। लेकिन ये सब कुछ सहन कर पाना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि विश्वास कमाने के लिए पूरी उम्र बीत जाती है और तोड़ने के लिए एक गलतफहमी ही काफ़ी होती है। तो ज़िंदगी में जब अपने ही हमारा साथ छोड़ देते हैं तो जीना बहुत मुश्किल हो जाता है। तभी तो कहते हैं कि ज़िंदगी इतनी आसान नहीं है और पैसे के बिना भी जीवन अधूरा है, क्योंकि आज हर इंसान अपनों से ज़्यादा धन को अहमियत देने लगा है। और वाकई में ये ज़िंदगी की सच्चाई भी है कि पैसे के बिना हमारा जीवन अधूरा है। आईना बहुत खूबसूरत होता है और हर इंसान उसमें अपना चेहरा देखता है, हंसता है, मुस्कुराता है। लेकिन जब वही आईना टूट जाता है तो कोई उसमें अपना चेहरा नहीं देखता, बल्कि लोग उससे बचकर निकलने लग जाते हैं। इसी तरह इंसान का जीवन है। जब तक आप काम के हो, हर कोई आपसे प्रेम करेगा, हर कोई आपको अपना मानेगा। लेकिन जिस दिन आपके पास धन नहीं होगा, जिस दिन आप उनकी ज़रूरत पूरा नहीं कर पाओगे, उसी दिन लोग आपसे बचकर निकलना शुरू कर देंगे। अपने लोग भी पहचानने से इनकार कर देंगे। ये ज़िंदगी ऐसी ही है, क्योंकि लोग अहंकार में, स्वार्थ में अंधे हो चुके हैं। ये कलयुग है और यहाँ लोग सिर्फ तब तक ही आपका साथ देंगे जब तक आप उनके काम के हैं। जिस दिन आप उनके काम के नहीं रहेंगे, उसी दिन आपको ठोकर मारकर चले जाएंगे।
इसलिए अगर विश्वास करना है तो आप खुद पर विश्वास कीजिए और अपनी खुशी सुख बांटने के लिए आपके पास हज़ारों लोग होंगे। किसी को न्योता देने की भी ज़रूरत नहीं होती, लेकिन दुख बांटने के लिए कोई आपके पास नहीं होगा। इसलिए आप जीवन में कितने दुखी हैं, कितने परेशान हैं, अपना दुख और परेशानी हर किसी के सामने नहीं रखनी चाहिए। किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप किस हालात में जी रहे हैं। जीते हुए इंसान से कोई सही ढंग से बात तक नहीं करता, लेकिन जब मर जाता है तो हिला हिला कर पूछते हैं कि कुछ तो बोलो, कुछ तो कहो। अरे जब जिंदा है, जब उसे साथ की ज़रूरत है, तब किसी ने उसका साथ नहीं दिया, तो मरने के बाद तो दुश्मन भी कंधा देने दौड़े चले आते हैं। इसलिए अपना वही है जो दुख में साथ दे, जो बुरे वक्त में साथ दे। अच्छे वक्त में तो गैर भी अपने बन जाते हैं, लेकिन ये बुरा वक्त ही आईने की तरह हमें ज़िंदगी की सच्चाई दिखाता है। यही हमें अपने और पराये की पहचान कराता है कि वही हमारा अपना होगा जो बुरे वक्त में साथ देगा। कामयाबी की जीत में बजने वाली हज़ारों ताली तालियों से बेहतर वो हाथ होता है जो बुरे वक्त में आपके कंधे पर रखा जाता है। तो बुरा वक्त तो हर किसी के जीवन में आता है। ऐसा कोई इंसान नहीं है जो अपने जीवन में दुखी ना हो, परेशान ना हो या जिसे कोई परेशानी ना हो, लेकिन ऐसी कोई भी परेशानी नहीं है जिसका कोई हल ना हो। जब आप बार बार ठोकर खाने के बाद भी नहीं गिरते हो तो आपको समझ जाना चाहिए कि वो ईश्वर आपको संभाले हुए हैं और वो आपको बीच मझधार में कभी नहीं छोड़ेंगे। यहाँ तक लेकर आए हैं, आगे भी लेकर जाएँगे। आप सिर्फ और सिर्फ अपने कर्मों पर ध्यान दीजिए। आप निस्वार्थ भाव से अपना हर कर्म अच्छा कीजिए तो आपके साथ कोई भी बुरा कभी नहीं कर पाएगा। और जब तक ईश्वर नहीं चाहेंगे कोई आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता। आप उस ईश्वर पर विश्वास रखिए, श्रद्धा रखिए और धैर्य और सब्र बनाए रखिए। बहुत जल्द आपको आपकी मेहनत का फल ज़रूर मिलेगा, आज नहीं तो कल मिलेगा और बहुत जल्द आपका जीवन परिवर्तन ज़रूर होगा। आपका हर सपना पूरा होगा, हर खुशी आपको मिलेगी। जितना कुछ आपने जीवन में खो दिया है उससे कहीं ज़्यादा आपको दिया जाएगा। अपने बाबा पर विश्वास रखो। अगर कुछ आपसे छीन लिया गया है तो आप समझ लीजिए कि वो आपके काबिल ही नहीं था। इसलिए गुजरे अतीत को भुलाने की कोशिश करो। जब आप उस गुजरे अतीत से बाहर निकलोगे तभी भविष्य में आगे बढ़ पाओगे। बहुत उज्जवल और सुनहरा भविष्य आपका इंतज़ार कर रहा है। आपको बेहतर से बेहतर दिया जाएगा, जो आपकी सोच से भी परे होगा। अपने बाबा पर विश्वास रखो।
और हमेशा दूसरों की सहायता करो, गरीबों को भोजन कराओ। भले ही कोई आपको धोखा दे, आप धोखा सहन कर लीजिए, लेकिन कभी किसी को धोखा मत दीजिए। सदा खुश रहें, सदा जपते रहें। ओम साई राम, her her mahadev.